बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें गर्मी ने मेरे प्लांट्स का क्या हाल किया है, स्पाइडर प्लांट्स जो हैं उनका क्या हाल किया है। और आज की वीडियो भी इसी हवाले से है कि हम किस तरह से अब इनको बचा सकते हैं।
आज की वीडियो का टॉपिक है how to revive spider plant after a heat shock. ये मेरा spider plant है जिसका गर्मी से बुरा हाल हो गया है और आप देख सकते हैं कि ये प्लांट जो है बिल्कुल मरने के करीब है। लेकिन जब भी आपका प्लांट इस तरह से ख़राब हो जाए और आपको समझ ना आ रही हो कि क्या करना है, तो उसके लिए कुछ तदाबीर हैं जो जिनको फॉलो करके आप अपने प्लांट को दोबारा रिवाइव करवा सकते हैं। ये देखें कि सारे लीव्स इसके जो है वो ब्राउन हो गए हैं। सबसे पहले चीज़ जो आपने देखनी है वो ये है कि प्लांट का कुछ हिस्सा जो है वो ज़िंदा होना चाहिए। जैसे आपको ये ग्रीन लीव्स नज़र आ रहे हैं, इस तरह से कुछ ग्रीन लीव्स इसमें अगर होंगे तो बहुत इजी हो जाएगा कि हम जो है वो प्लांट को दोबारा लाइफ की तरफ ला सकते हैं। ये ग्रीन लीव्स जो है इनको अभी हम साफ़ करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से जो है वो ये स्टेबल हो सकता है, प्लांट लाइफ की तरफ वापस आ सकता है। आपने करना क्या है कि ये जो ब्राउन लीव्स हैं सबसे पहले इनको निकालना शुरू कर देना है। आपने प्लांट से आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ये सब लीव्स निकाल दें और जो लीव्स जो है वो जो हिस्सा ग्रीन लीव्स का भी जला हुआ है उसको भी कट कर दें, ताकि जो है वो प्लांट अपनी एनर्जी जो है वो इन ये जो जले हुए लीव्स हैं इनके ऊपर एनर्जी ज़ाया ना हो और जो स्ट्रेस प्लांट के ऊपर आई है हीट की वजह से वो स्ट्रेस कम हो सके और प्लांट जो है वो दोबारा लाइफ की तरफ आ सके। मैं इन ब्राउन लीव्स को जो है इसकी कटिंग करेंगे अभी हम जो है वो सीज़र की मदद से जो है वो इस तरह से लीव्स में इसके कट करूँगा। बहुत एहतियात से ध्यान से आपने इनको कट करना है। आहिस्ता आहिस्ता इनको निकालते जाएं, कट करते जाएं, ताकि जो है ये मज़ीद जो प्लांट स्ट्रेस में है उससे और एनर्जी ये ना ले सकें। और जी इसको मैं आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बहुत एहतियात के साथ लीव्स निकाल रहा हूँ, कट कर। अगर प्लांट में जो है वो कुछ भी ग्रीन हिस्सा नहीं बचा, कुछ भी जो है वो आपको फील नहीं हो रहा कि प्लांट में अभी जान है, तो फिर जो है वो बहुत इस तरह से अगर खींच के भी निकालेंगे तो ये बिल्कुल डेड हो गए हैं, ये लीव्स निकलते चले जाएंगे। ना सिर्फ ब्राउन लीव्स निकालने हैं आपने, बल्कि ये ग्रीन एजेस जो हैं इन एरिया को भी आपने कट करना है, ग्रीन एजेस उतार देने हैं, साफ़ सुथरा कर देना है आपने प्लांट को। काफ़ी हद तक साफ़ कर दिया है मैंने तीनों प्लांट्स को। और ये जो स्पाइडरेट्स लगे हुए हैं जिनके साथ स्पाइडर बेबीज़ लगते हैं, हम इनको भी कट कर देंगे, क्योंकि जब प्लांट ही बहुत अच्छे से ग्रो नहीं कर रहा तो ये बेबीज़ जो है ये किस तरह से ग्रो करेंगे। इनके सब स्पाइडरेट्स मैं उतार दूंगा और ये जो ब्राउन लीव्स हैं ऊपर से इनको भी कट कर दूंगा। ये देखें ये भी जल गए थे।
इनको भी मैं उतार देता हूँ, कट कर देता हूँ ताकि ये भी प्लांट से एनर्जी ना लें। बिल्कुल अच्छी तरह से आपने प्लांट को साफ़ कर देना है, सब ख़राब लीव्स उतार देने हैं और एजेस को भी आपने कट कर देना है इस तरह से। ये तीनों प्लांट्स को मैंने साफ़ कर लिया है, इनके सब ब्राउन लीव्स निकाल दिए हैं, ये आप देख सकते हैं। ब्राउन एजेस भी काट दिए हैं ऊपर से। अब ये मेरे पास जो है वो फ्रेश ग्रीन प्लांट्स जो हैं वो बाकी बचे हैं। अभी इनको हम पानी दे देंगे और खुली और ठंडी जगह पर इन्हें रखेंगे, हवादार जगह पर, ताकि जो है वो ये प्लांट्स जो है ये स्ट्रेस से बाहर निकल सकें। शॉवर की मदद से जो है वो इनके ऊपर शॉवर करेंगे। शॉवर आप डेली बेसिस के ऊपर कर सकते हैं ताकि जो है वो प्लांट्स फ्रेश रहें और जो है वो दोबारा से रिवाइव कर सकें। ये इन्फॉर्मेशन थी जो इस वीडियो में मैंने आपसे शेयर करनी थी। नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय।